सफलता शब्ध हर किसी को लुभाती है और हर कोई सफलता को प्राप्त करना चाहता है लेकिन सफलता हर किसी को नहीं मिल पाती लेकिन आपने कभी सोचा है कि आखिर इसका कारण क्या है इसका जवाब आपको गौतम बुध के जीवन से जुड़ी इस कहानी से मिलेगा इस कहानी के माध्यम से आप यह जान पाएंगे कि सफलता के लिए किये जाने वाले प्रयासों में हमसे कहा चूख हो जाती है जिस कारण असफलता का सामना करना पड़ता है एक बार गौतम बुध अपने भिच्शूओं के साथ एक गाउ से गुजर रहे थे उस गाउ में पानी की व्यवस्था ना होने के कारण लोग परिशान थे गाउ के लोगों को पानी लाने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता था गाउ के निकट बहुत बड़ा मैदान था जिसमें छोटे-छोटे बहुत सारे गड़े खुदे हुए थे एक भिच्शू ने अपनी जिग्यासा को शांत करने के लिए गौतम बुध से पूछा की गाउ के इस मैदान में जो इतने सारे गड़े खुदे हुए है आखिर उनका क्या उप्योग है बुध ने मुस्कुराते हुए अपने भिच्शू को जवाब देते हुए कहा कि प्रिय भिच्शू इस गाउ में पानी की समस्या है इसलिए गाउ बालों ने पानी की खोज में ये छोटे-छोटे गड़े खोदे है इतना सुनते ही भिच्शू उन गड़े में पानी ढूंडने लगता है लेकिन उसे पानी की बूंद भी नहीं मिलती फिर वह गौतम बुध से कहता है कि इन गड़ों में तो पानी ही नहीं है गौतम बुध कहते हैं तुम्हें वहाँ लोगों की भीड दिख रही है क्या इस गाव के जमीन में बिलकुल भी पानी नहीं है गौतम बुध कहते हैं पानी तो है लेकिन गाव में ऐसा कोई नहीं है जो पानी को ढूंड सके भिख्शू को बुध की बात समच नहीं आती तब गौतम बुद्ध कहते हैं गाव के लोगों ने पानी की खोज में मैदान में इतने सारे गड़े तो कर दिये हैं लेकिन इसके बावजूद उन्हें पानी प्राप्त नहीं हुआ तुम जानते हो ऐसा क्यों हुआ इसका कारण यह है कि समस्या के समाधान के लिए सही जगह परिश्रम नहीं की गई है यदि गाव के लोग अलग-अलग कई गड़े करने के बजाएं सही दिशा में केबल एक गड़ा ही करते जो की सौ गड़ों के बराबर होता तो इन्हें अवश्य ही पानी मिल जाता दोस्तो गौतम बुद्ध से जुड़ी इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मनुष्य का मन भी ठीक इसी तरह से सौ दिशाओं में भागता है लेकिन यदि मन को एक दिशा में केंद्रित कर, काम किया जाएं तो लक्षे तक अवश्य ही पहुँचा जा सकता है और सफलता भी प्राप्त की जा सकती है असफलता का कारण मन का चारों और भटकना ही है अच्छे हो या बुरे, विचार सबके मन में आते हैं परंतु हमें अपने मन को केवल अपने लक्षे की और केंद्रित करना है जब हम ऐसा करेंगे तो हमें सफलता अवश्य ही मिलेगी